हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग भाई, स्वागत है आपका हमारे आज के नए ब्लॉग में, आज की नई वीडियो में। भाई अपना सुबह सुबह का टाइम है और मैं अपने घर पे आया हूँ अभी। और घर पे और घर पे आने के बाद भाई मैं आ गया हूँ अपने यहाँ पे। ये हमारी घास वाली ज़मीन है ना, हम घास निकालते हैं यहाँ से। घास क्या निकालते हैं मतलब कि घास काटते हैं। घास काटेंगे फिर आगे ना जो सर्दियाँ होगी उसका उस वाले मौसम के लिए पूरा मतलब रिजर्व करके प्रिजर्व करके रखते हैं, पूरा स्टॉक रखते हैं घास का। तो वैसा वैसा काम चला हुआ है। और भाई अभी यहाँ पे मेरे अम्मा और मेरे बापूजी वो घास काटने के लिए सुबह थोड़ा जल्दी आ गए थे। मैं इनके लिए ब्रेकफास्ट लेके आया हूँ, तो ये मैं चाय लेके आया हूँ। और साथ में हमारे यहाँ पे परली तरफ को रानी जी हैं, रानी जी भी आ रहे हैं। रानी जी को बहुत पहले आपने काफ़ी वीडियो में देखा जब मैं बिल्कुल फैमिली व्लॉग कर रहा था। फैमिली व्लॉग भी आते रहेंगे बीच बीच में भाई, बाकी शेफर्ड लोगों के व्लॉग तो आएंगे ही आएंगे। अभी भेड़ पालकों के साथ भाई हमने काफ़ी कुछ सोचा हुआ करने का, पूरा स्पीति करेंगे, पूरा लाहौल करेंगे, काफ़ी सारी चीज़ें दिखाएंगे आपको। इधर है हमारे रानी जी परे आ रहे हैं, उनके लिए मैं चाय लेके आया था, तो चाय पिलाएंगे उनको। बाकी भाई किसानों की ज़िंदगी, खेती बाड़ी करने वाले लोगों की, खेती बाड़ी करने वालों की ज़िंदगी। इधर मैं कुछ प्रसाद लेके आया था, वो माता ने गिरा दिया, कड़ा गिरा दिया माता ने। और ये है हमारे माता जी और ये हमारे बुज़ुर्ग बापूजी ब्रेकफास्ट करने लगे हैं। मैं भाई लेके आया था ये पानी, और उस वाले टिफ़िन में उसमें अचार है, चाय लेके आया था, चपाती लेके आया था। ये काफ़ी एक ओल्ड सी मतलब पुरानी एक थर्मस है, इसके अंदर चाय लेके आया था। चाय ठंडी रहती है इसमें थोड़ा।
ठंडी की गर्म रहती है। गर्म हुई।
आइए रानी जी, I love you.
दस ही लाऊं।
ये है हमारे रानी जी भाई, ये हमारे रानी जी है ना, हमारे गांव के ऐसे राजा और रानी होते हैं। तो ये हमारे रानी जी हैं। राजा कहाँ है रानी जी?
राजा सर का घाट गए हैं?
ठंडी तो नहीं होगी चाय?
नहीं ठीक है, क्या करें?
ठंडी तो नहीं होगी? जो भी भाई गांव के हमारे डिसीजन होते हैं, कोई भी काम करना होता है तो पहले राजा और रानी को पूछा जाता है, इनकी परमिशन ली जाती है।
हाँ।
कोई भी झगड़ा हो जाए, कोई भी सुलह करनी हो, समझौता करना हो, तो राजा और रानी के दरबार में जाया जाता है। पर आजकल घास काट रहे हैं रानी जी, तो बहुत बुरा हाल है। अब रानी जी को प्रसाद दिया जाएगा इधर। रानी जी चाय मत गिरा देना ना जी आप, तो फिर मुश्किल हो जाएगी।
नहीं नहीं ठीक है, चार है।
गरीबों के हाथ का खाना खा लो रानी जी आप।
हाँ जी।
क्या करना है भाई, गरीब आदमी क्या ही खाएगा रहा बेचारा, सूखी रोटी अचार।
ये भाई खाना है
भाई नहीं है रानी जी, बेइज्जती ना,
नहीं ऐसा नहीं
ठंड का खाना है, मेरे को पता नहीं लगा
ऐसा नहीं है तो गरीबों को ऐसे, गरीबों को ऐसे ही खिलाना होता है रानी जी।
ऐसा गरीबा को।
और भाई राजा और रानी जी भाई अब खाने लगे हैं, और मैं ये खाऊंगा थोड़ा सा। ये हलवा था और ये चपाती, और चाय पियेंगे हम थोड़ी थोड़ी।
नींबू नहीं लेने थे।
और भाई जहाँ पे हम ब्रेकफास्ट करने लगे ना, वहाँ के सामने का व्यू देखो आप, ये है व्यू सामने का। और भाई ये सामने मेरे घर के बिल्कुल दो तीन घर हैं, और यहाँ नीचे खड्ड है, तो इनके लिए ना तो कोई सड़क है, सड़क पता कहाँ है इनके लिए, वो पार यहाँ पे है सड़क इनके लिए, और कोई सड़क नहीं है।
तो नींबू नहीं मेरे सिर
या तो फिर वो ऊपर वाली पहाड़ी पे इनकी सड़क, इनके लिए कुछ भी नहीं है। ये बेचारे बड़े ट्राइबल एरिया में रहते हैं ये बंदे। ये है व्यू भाई, वहाँ ऊपर है भाई अपना गांव कहीं पहाड़ी पे। तो कर लेते हैं भाई इसको, निपटा लेते हैं खाने को, फिर देखते हैं। तो भाई ब्रेकफास्ट कर लिया मैंने ना यहाँ पे। अब बापूजी और मेरे माता जी यहाँ पे मतलब घास काटने का काम करेंगे थोड़े से टाइम और के लिए, फिर आ जाएंगे घर पे। मतलब एक घंटे, एक घंटा, एक घंटे के बाद आ जाएंगे घर पे। और रानी जी वहाँ पे लगेंगे घास काटने। और मैं भाई यहाँ पे ना कुछ घास है ये लेके जाऊँगा और फिर अपने घर पे जो भैंस है उनको घास वगैरह डालना है मैंने, और घर पे छोटे मोटे काम है वो करने हैं, आ, वो सारे काम करेंगे हम, फिर देखते हैं आगे क्या होता है। और भाई ये वैसे पहाड़ी वाला एरिया है अपना यहाँ पे। अभी इस वाले एरिया में धूप नहीं आई है ना, सामने वाले एरिया पे धूप आ गई है बढ़िया वाली। इस वाले एरिया पे देखो धूप आ गई है बढ़िया। अब यहाँ से घास उठाएंगे हम, यहाँ से ये घास उठाएंगे हम ऐसे और लेके जाएंगे फिर ऊपर। सब लोगों ने ऐसे घास काट के रखा हुआ है यहाँ पे, ये सर्दियों के लिए काट रहे हैं घास आगे। ये घास उठा लिया है हमने ना, और अब जा रहे हैं अपने घर वाली तरफ। ऐसे जैसे रास्ते से जा रहे हैं भाई हम। यहाँ ऊपर अपना गांव पहाड़ी पे, और यहाँ से व्यू सामने का पहाड़ों का, वहाँ पे नीचे काटा जा रहा है घास यहाँ पे। ये है व्यू। तो भैया ने की भी इसको मैंने साफ़ किया। ये खाना है इसको, ये छोटा सा बच्चा है यहाँ पे, भतीजा मेरा, कहता है इसको खट्टा मीठा। क्या है खाना ये?
मीठा।
खट्टा मीठा। इसको खाएंगे, देखना जब ये खाएगा तो कैसा इसका रिएक्शन होता है। यहाँ थोड़ा सा साफ करना पड़ेगा अभी। खाना खाना ये है, यहाँ से खाना खाएंगे, ठहरो काटेंगे हम इसको।
जैसे
चलो ऐसे एक ऐसे करो आप, एक ऐसे खाओ का ना। कैसा है?
पापा।
कैसा है?
पापा।
हैं? थोड़ा थोड़ा खाओ भाई। बहुत ज़्यादा कीवी खाता है बंदा, खट्टी मीठी। कैसी है खाना है? पापी पापी है कि धर्मी है? वो खाना हाथ गंदे हो गए तेरे। एक की भी खा ली बंदे ने, ख़त्म कर दी। <laughs> क्या हुआ है? बोल रहा है बाबू देखना। इधर आ, इधर इस तरफ आ, इस तरफ आ। कहाँ है बाबू? ये बाबू क्या खाया बाबू ने? हैं क्या खाया बाबू ने खाना? अनिरुद्ध कौन है? मेरी मुन्नी कहाँ है? ये थी मेरी मुन्नी है ना। स्वागत है एक बार फिर से आपका काफ़ी दिनों के बाद इस वाले घर वाले ब्लॉग में ना। मैं अभी अपने गौशाला के पास हूँ। पीछे आप देख रहे हैं ना, ये हमारे बैल हैं यहाँ पे। और हमने ना मतलब दो भैंसें रखी हुई हैं। एक भैंस की डिलीवरी हुई है अभी, और एक भैंस तो भी मतलब छोटा बच्चा है वो थोड़ा सा। मैं हूँ अपनी गौशाला के पास अभी। ये हमारे दो बैल हैं, हीरा और मोती। भाई यहाँ पे पहाड़ों पे ना मतलब बैलों के साथ ही खेत का काम होता है, बट अब वो छोटे पावर बीडर आ गए हैं ना, तो हम इनका मतलब खेती बाड़ी में इतना नहीं अब हेल्प ले रहे हैं इनसे। और ये बूढ़े भी बहुत हो गए हुए हैं, तो इसलिए ये घर पे ही रहते हैं, खेतों में नहीं जाते हैं। भाई ये हमारी एक भैंस है ना, इसकी मदर भी थी हमारे घर पे, पर उसको किसी उस वाली भैंस को ना किसी को दे दिया हुआ है। तो अभी हमारे पास ये वाली भैंस है, इसकी डिलीवरी हुई है अभी ना। ये हरा घास खा रही है, और, और ये जो घास खा रही है इसको हम ब्यूड़ कहते हैं हमारे यहाँ पे। ये खा रही है ये। और ये वाली जो है ना, ये अभी दो साल की है, तो ये इसी की बेटी है ये वाली। और इसकी और इसकी डिलीवरी हुई है ना आजकल, तो इसका ये छोटा सा बच्चा हुआ है। और ये है भाई मेल कट्टू हमारा छोटा सा नया, आजकल नया घर पे आया हुआ मेहमान है ये, छोटा सा प्यारा सा नन्हा सा बच्चा सा। इसको भाई देखो तुम कितना सुंदर है ये। इसके पाँव देखो नीचे मतलब टांगे खूर कितने वाइट वाइट हैं, ये वाले भी सारे वाइट हैं। और इसका माथा देखो ये भी वाइट है, इस तरह को इसका थोबड़ा भी वाइट है। ओए क्या करना, भूख लगा है क्या खाना? बहुत सुंदर है भाई। इसकी पीछे वाली टांगे देखो आप, पीछे वाली टांगे भी वाइट है, पूंछ भी इसकी वाइट है। ओए हट जा। तो ऐसा जैसा माहौल है भाई। और यहाँ से सामने का व्यू देखो आप पहाड़ों का। अभी दिन का टाइम है भाई, तो बहुत बढ़िया वाली धूप लगी हुई है यहाँ पे। और ये है अपनी ये गौशाला, और दूसरे वाली गौशाला ये है भाई यहाँ पे। ये मतलब पत्थरों से बनाई हुई होती है, हमने ना यहाँ पे पत्थरों का यूज़ करते हैं हम ज़्यादा। और बाकी छत पे इनके स्लेट डाली हुई है हमने। क्या करना, डांस कर ले थोड़ा सा, डांस इंडिया डांस। इसकी ये देखो भाई पीछे वाले टांगे भी वाइट, और इसकी पूंछ देखो ये भी वाइट। और यहाँ से देखो तो सुंदर सा प्यारा सा कट्टू हमारा।
तो भाई अभी ना शाम के तीन साढ़े तीन बज रहे हैं और हमने ना ये सारी बोरियाँ भर ली यहाँ से। यहाँ से भरी हमने ना यहाँ पे ये जो मतलब हमारे गाय भैंस का गोबर होता है ना, उसका जो खाद बन जाती है मैल, जैविक जैविक खाद भर ली हमने इसमें बोरियों में। ये जाएगी हमारी दूसरी वाली ज़मीन है दूर वाली, ये वाली बोरी में भर ली हमने और ये वाली बोरी में भर ली भाई। ये वाली सारी बोरियाँ ना उठाएंगे अब हम, और यहीं साथ में ना आगे रोड है, बापूजी उठाने लगे हैं, मैं भी उठाऊंगा ऐसे ही, और यहाँ रखेंगे सारी बोरियाँ भाई हम। तो भाई ये वाले हैं अपने सारे खेत। अभी है ना हमने अभी हम इनमें ना गेहूँ बीजेंगे और अपनी गौशाला यहाँ पे है, और ये अपनी दो गौशाला यहाँ पे ना बैल हमारे यहाँ पे बांधे हैं, हीरा और मोती। और यहाँ पे हमारे बड़का जी हैं, वो धान निकालने का काम कर रहे हैं, धान से चावल निकालने का काम चला हुआ है। और हमने वो जो बोरियाँ भरी ना गोबर की, वो यहाँ पे भरी और वो रख ली हमने रोड पे, वहाँ रखी हैं सारी की सारी। और जो धान का घास बचता है ना भाई, उसको हम इस तरह से रखते हैं पूरा। ये देखो क्या बनाया हुआ है हमने, एक सेप बना के पूरा घास यहाँ पे रखा हुआ है हमने, पूरा घास यहाँ पे रखा हुआ है हमने। अब इसको ना हम थोड़ा थोड़ा करके चराएंगे अपने पशुओं को। और अभी शाम का टाइम है तो ऐसा जैसा व्यू है कुछ यहाँ से पहाड़ों का। भाई मेरे घर वालों ने ना एक नई टेक्निक, देखो क्या वाली टेक्निक यूज़ कर ली है हमारे कट्टू को ठंड से बचाने के लिए। ये पुरानी स्वेटर होनी ना, तो ये पहना दी हुई है इसको। देखो तो सही कैसे पहनी <laughs> कैसे पहनी है स्वेटर इसने। ये देखो पूरी टांगे टूंगे पूरी स्वेटर के अंदर। वो क्या हुआ है, वो क्या हुआ है मेरे कट्टू को? क्या करना, भूखू लग गया मेरे कट्टू को। अब शाम का टाइम हो गया, वो लग गया भूखू मेरे कट्टू को। वे स्वेटर तो देखो बंदे ने भाई स्वेटर पहनी है और गजब है। टिक टिक ओए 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 टिक डिग्गी टिक डिग्गी टिक डिग्गी, डैंड्रफ हो गया तुझे वो कट्टे। भाई ये है हमारा कट्टू यहाँ पे, इसको लगी है भूख, क्या खाएगा ये? बस अभी थोड़ी देर बाद भाई दूध निकालेंगे भैंस का ना, तो इसको दूध पिलाया जाएगा फिर। और भाई यहीं पे साथ में ना हमने ये मिर्चें लगाई हुई हैं, तो इनमें ना काफ़ी बढ़िया वाली मिर्चें लगी हुई है घर के यूज़ के लिए। भाई खुद हम ना ये उगाते हैं मिर्चें वगैरह यहाँ पे। और इस तरफ को हरा धनिया और सरसों का साग बीजा हुआ है।